नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में नवोदय विद्यालय पीजीटी भूगोल 2022 के प्रश्न पत्र को आयोग के आंसर की के आधार पर हल किया गया है। वैसे तो इस टॉपिक पर यूट्यूब पर अनेकों वीडियो उपलब्ध हैं, किंतु इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को परीक्षा के बदलते पैटर्न को समझाने का प्रयास किया हूं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इस प्रश्न पत्र के सभी 80 प्रश्न कक्षा 11 एवं 12 के किताब से ही सीधे सीधे पूछे गए हैं, जिसका प्रमाण सभी प्रश्नों के समाधान के साथ आगे मैं दूंगा आपको। आइए सबसे पहले इस टेबल को देखते हैं। आप जानते हैं कक्षा 11 में ये तीन पुस्तकें चलती हैं, जिसमें भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत से इस पेपर में प्रश्न संख्या एक से लेकर के 21 तक कुल 21 प्रश्न पूछे गए हैं। वहीं भारत के भौतिक पर्यावरण किताब से प्रश्न संख्या 22 से लेकर 31 तक कुल 10 प्रश्न पूछे गए हैं तथा प्रैक्टिकल जियोग्राफी से तिहत्तर से लेकर के सतहत्तर और अस्सीवां प्रश्न कुल छः प्रश्न इससे पूछे गए हैं। इस तरह से आप देख रहे हैं कक्षा ग्यारह से कुल सैंतीस प्रश्न पूछे गए हैं। इसी प्रकार कक्षा बारह में भी जानते हैं ये तीन पुस्तकें चलती हैं, जिसमें मानव भूगोल के मूल सिद्धांत से इस प्रश्न पत्र में प्रश्न संख्या बत्तीस से लेकर सैंतीस तथा उनतालीस से लेकर चौवालीस तक कुल बारह प्रश्न पूछे गए हैं। वहीं भारत लोक और अर्थव्यवस्था इस पुस्तक से प्रश्न संख्या अड़तीस और पैंतालीस से लेकर बहत्तर तक कुल उनतीस प्रश्न पूछे गए हैं। और बारहवीं की प्रैक्टिकल जियोग्राफी की किताब से अठहत्तरवां और उन्यासीवां प्रश्न कुल दो प्रश्न पूछे गए हैं। इस तरह से आप देख रहे हैं कक्षा बारह से तिरालीस प्रश्न पूछे गए हैं। इस तरह से नवोदय विद्यालय के इस पेपर में भूगोल से संबंधित कुल अस्सी प्रश्न थे, जिसको यहाँ बता दिया गया है। इस एनालिसिस के माध्यम से आप लोगों को यह बताना चाहता हूँ कि आगामी KVS PGT के लिए एनसीईआरटी को सबसे पहले तैयार कर लीजिए, क्योंकि यदि इसी पैटर्न पर प्रश्न पूछे गए जिसकी संभावना बहुत अधिक है तो आपको बहुत पछतावा होगा। अभी आज ही KVS TGT का जो पेपर हुआ है उसमें एनसीईआरटी से काफ़ी प्रश्न पूछे गए हैं, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। आइए अब हम लोग इस प्रश्न पत्र को सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है, भूगोल के निम्नलिखित शाखाओं में से विधि तथा तकनीकी वर्ग के अंतर्गत किसको रखा जाता है। मैं इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैं इसको टाइप कर दिया हूं, क्योंकि जो पेपर उपलब्ध हुआ था वो बहुत लंबा था और मैं उसको दिखाता तो स्पष्ट नहीं दिखता, इसलिए पूरे पेपर को मैं टाइप किया हूँ। जिस तरह से क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ था, शुद्ध या अशुद्ध हिंदी या इंग्लिश जो भी है, उसी तरह से मैंने इसको टाइप किया है। मैं केवल हिंदी पढ़ूंगा, इंग्लिश वाले आप लोग इसको देख सकते हैं, मैंने मैनेज कर दिया है। बहुत लोगों का डिमांड रहता है कि सर इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिया कीजिए, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए मैं इस पर काफ़ी मेहनत किया हूँ, पेपर को टाइप किया हूँ। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है भू आकृति विज्ञान, पर्यावरण भूगोल, मानचित्र कला, चौथा मृदा भूगोल। तो इसका उत्तर तीन सही है, मानचित्र कला। कहाँ से पूछा गया मैं प्रमाण आगे दूंगा आपको। दूसरा प्रश्न है, ब्रह्मांड के विस्तारण का प्रमाण निम्नलिखित वर्षों में से कब दिया गया? पहला ऑप्शन है 1911, 1920, 1925, 1931। इसका उत्तर दो सही है, 1920 में। आइए इन दोनों प्रश्नों का प्रमाण देखते हैं, एनसीईआरटी में कहाँ से पूछा गया है। तो देखिए, सॉल्यूशन पहले का मैं यहाँ दे रहा हूँ, एनसीईआरटी इलेवेंथ से है। आपको मैं पहले ही बता दिया था कि एक से लेकर के और 21 तक के प्रश्न कक्षा 11 से पूछे गए हैं। इसमें देखिए, विधि एवं तकनीक के अंतर्गत ये मानचित्र कला आता है, यही आपका आंसर था। मैंने ये एनसीईआरटी से इसको क्रॉप किया हुआ है और सीधे इसको लगाया। देखिए डायरेक्ट यहाँ से पूछा, यानी कि इस तरह के चार्ट को भी, फ्लो चार्ट जो मिलते हैं उसको भी आपको देखना पड़ेगा, उससे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। दूसरे प्रश्न का सॉल्यूशन यहाँ पे दिया हुआ है, यह भी एनसीईआरटी इलेवन से है। मैं बार बार नहीं बोलूँगा, हर प्रश्न के बगल में मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ कि किस क्लास से ये प्रश्न पूछे गए हैं। इसमें देखिए, विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना 1920 ईस्वी में एडविन हबल ने प्रमाण दिए थे इससे संबंधित 1920 में। तो यहाँ पे ये ग्रीन से मैंने दिखा दिया है, देखिए एनसीईआरटी से ये पूछा गया है। अगला तीसरा प्रश्न देखिए, चंद्रमा की उत्पत्ति की मान्यता निम्नलिखित में से कितने समय पूर्व में हुआ माना जाता है? तो इसका ऑप्शन आप लोग देख लीजिए यहाँ पे, चार दशमलव जीरो तीन अरब वर्ष पूर्व, चार दशमलव दो दो अरब वर्ष पूर्व, चार दशमलव जीरो दो अरब वर्ष पूर्व, चार दशमलव चार चार अरब वर्ष पूर्व। तो इसका ऑप्शन चार सही है, चार दशमलव चार चार अरब वर्ष पूर्व। देखिए इसमें फैक्चुअल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, लेकिन केवीएस में थोड़ा सा अंतर ये होगा कि फैक्चुअल नहीं हो गए, उसमें काफ़ी लंबा लंबा सेंटेंस देता है, उसके आधार पे फिर क्वेश्चन बनते हैं, तो थोड़ा सा इससे पैटर्न अलग मिलेगा। लेकिन एनसीईआरटी से पूरी संभावना है कि अधिकांश क्वेश्चन सीधे सीधे उठाए जाएंगे। चौथा प्रश्न है, दुर्बल मंडल के पदार्थ की अवस्था का निर्धारण निम्नलिखित किन तरंगों के संचरण से किया जाता है? इसमें ऑप्शन वन है पी तरंग, दूसरा है एल तरंग, तीसरा है एस तरंग और चौथा है पी और एस तरंग। तो इसका ऑप्शन फोर सही है, पी और एस तरंग। इन तीसरे और चौथे का सॉल्यूशन यहाँ देख लीजिए। तीसरे प्रश्न का सॉल्यूशन देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है चंद्रमा की उत्पत्ति चार दशमलव चार अरब वर्षों में, देखिए यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है।
चौथे का देखिए, पी तरंग जो है गैस, तरल व ठोस तीनों से होकर के गुजर सकती है और एस तरंग केवल ठोस से गुजर सकती है। तो डायरेक्ट आंसर तो नहीं मिला, लेकिन आप पढ़ेंगे तो ये जानेंगे कि इसी के आधार पर दुर्बल मंडल के पदार्थ की अवस्था का निर्धारण किया गया है। आगे है पांचवा प्रश्न, ज्वालामुखी द्वारा निर्मित निम्नलिखित में कौन सी बाह्य स्थलाकृति है? देखिए यहाँ हिंदी में लिख रहा है बाह्य, इसको मैंने रेड से दिखाया है, जबकि इंग्लिश में इसको लिख रहा है इंट्रूसिव। बाह्य का इंग्लिश होता एक्सट्रूसिव, यहाँ पे दे रहा है इंट्रूसिव। इसलिए हिंदी वाले जो भी इसको सॉल्व किए होंगे वो गलत कर गए होंगे, उससे तो इसका ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। इंट्रूसिव रॉक इसमें देखेंगे ऑप्शन जो दिया गया है, काल्डेरा है, ज्वालामुख है, सील है और शंकु है। तो इसमें एक ही मिल रहा है, वो है सील। तो ऑप्शन तीन सही है इसका। छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा संवाहनिक तरंग सिद्धांत की व्याख्या की गई है? कन्वेंशनल करंट थियरी की बात कर रहा है, इसको सब लोग जानते होंगे। इसका ऑप्शन वन सही है, आर्थर होम्स। इसको भी देख लीजिए कहाँ दिया हुआ है इन दोनों प्रश्नों को। देखिए पांचवें का सॉल्यूशन, अंतर्वेधी आग्नेय चट्टानों को इसमें देखिए सील या सीट कहा जाता है। अब सील और सीट में क्या अंतर है, तो कम मोटाई के जमाव होगा तो उसे सीट कहा जाता है, और घना यानी कि थिकनेस ज़्यादा होगी उस लेयर की जमाव का तो उसे कहा जाएगा सील। छठवें प्रश्न का सम देखिए यहाँ दिया है संवहन धारा सिद्धांत आर्थर होम्स। सीधे सीधे एनसीईआरटी से ये मैंने दिखाया है, हर एक प्रश्न पूरे के पूरे प्रश्न एनसीईआरटी से उठाए गए हैं। हम लोग जितने भी कॉम्पिटिटिव किताब पढ़े होंगे इस परीक्षा के लिए तो वो फालतू चला गया, केवल एनसीईआरटी यदि जो लोग पढ़े होंगे उनका इसमें बेहतर होगा। वैसे तो अधिकांश परीक्षार्थी एनसीईआरटी बराबर पढ़ते हैं, रिवीजन में रखते हैं, अन्य किताब तो पढ़ना ही है। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित कालखंडों में से कब एशिया के साथ भारत का टकराव हुआ? एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है, लेकिन ये भी एनसीईआरटी से ही आपको सीधे सीधे मिलेगा, ये याद करना बड़ा कठिन है। इसका ऑप्शन फोर सही है, लगभग चार से लेकर के पाँच करोड़ वर्ष पूर्व। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा मृदा की पूर्णता का सर्वोत्तम निर्धारण होता है? इसमें ऑप्शन दिया हुआ है मूल शैल और कालावधि, दूसरा है स्थलाकृति और जैविक क्रिया, तीसरा है जलवायु और जैविक क्रिया, चौथा है जलवायु और कालावधि। तो इसमें बहुत कंट्रोवर्शियल है एक दूसरे से, और जो एनसीईआरटी में है उससे भी बहुत स्पष्ट नहीं हो पाया है, फिर भी ये क्वेश्चन वहीं से उठाया गया है और इसका ऑप्शन आयोग ने ऑप्शन फोर सही माना है, जलवायु और कालावधि। तो बिल्कुल ये सही भी है। देखिए यहाँ प्रमाण देखते हैं इनका।
सातवें का देखिए, इसमें दिया हुआ है लगभग चार से पाँच करोड़ वर्ष पहले भारत एशिया से टकराया। यहीं से सेंटेंस सीधे सीधे उठा लिया है। आठवें का सॉल्यूशन देखिए, इसमें दिया हुआ है मृदा निर्माण पांच मूल कारकों द्वारा नियंत्रित होता है। ये कारक है मूल पदार्थ, स्थलाकृति, जलवायु, जैविक क्रियाएं और समय। अब नीचे उसी में लिखा हुआ है टॉपिक में, मृदा निर्माण प्रक्रिया में कालावधि, स्थलाकृति एवं मूल पदार्थ निष्क्रिय नियंत्रक कारक क्यों माने जाते हैं, ये पूछ दिया है। यानी कि इसको निष्क्रिय नियंत्रक कारक कहा गया है। तो इसमें जलवायु ले लिया है और कालावधि को निष्क्रिय नियंत्रक कारक मानते हुए भी इसको अपने ऑप्शन में सही माना है। अगला देखिए, निम्नलिखित प्रक्रमों में से किसके द्वारा मूलतः आई आकार की घाटी का निर्माण होता है। ये सीधे सीधे प्रश्न नहीं मिला है, लेकिन गार्ज और कैनियन आपको पढ़ना है इसमें इलेवेंथ में, तो इसका प्रमाण मैं आगे नहीं दूंगा इस प्रश्न का, केवल एक। तो इसका उत्तर पहला सही है, ऊर्ध्वाधर अपरदन। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित प्रक्रमों में से किसके द्वारा ड्रमलिन का निर्माण होता है। ये भी बहुत इसका आसान आंसर है, तो कोई भी किताब पढ़े होंगे तो आप कर लेंगे। इसका उत्तर एक सही है, हिमानी ग्लेशियल। दसवें का देखिए, यहाँ पे ड्रमलिन दिया हुआ है इलेवेंथ एनसीईआरटी में, आप लोग एनसीईआरटी जरूर पढ़ लीजिए KVS PGT के लिए। ग्यारहवां प्रश्न है, बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडल का द्रव्यमान निम्नलिखित में से कितना होता है? Seventy nine percent, eighty five percent, ninety five percent, ninety nine percent, ये ऑप्शन दिया हुआ है। इसका ऑप्शन फोर सही है, नाइन्टी नाइन परसेंट। अगला प्रश्न है, पृथ्वी और सूर्य के बीच सबसे अधिक दूरी निम्नलिखित तिथियों में से कब होती है? एक जुलाई, चार जुलाई, एक जनवरी, तीन जनवरी। आयोग ने इसका आंसर एक माना है, यानी एक जुलाई कहा है, जो कि गलत है। इसका सही ऑप्शन होगा दो, चार जुलाई। अब तो एक सबसे बड़ी समस्या यह है कि जो प्रोविजनल आंसर की जारी की जा रही है, यदि आपको आपत्ति करना है तो सात सौ, आठ सौ, हज़ार रुपया आप खर्च कीजिए प्रति प्रश्न के हिसाब से। अब यह बिल्कुल ही गलत है, गलती वो करें और कैंडिडेट इसका खामियाजा भुगते। आगे देखते हैं, देखिए ग्यारहवें प्रश्न का यहाँ सॉल्यूशन दिया गया है, निन्यानवे पृथ्वी की सतह से कितना, बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई पर। स्पष्ट आपको यहाँ दिख रहा है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। बारहवें प्रश्न को भी देख लीजिए, चार जुलाई को सूर्य से सबसे दूर कौन, पृथ्वी होती है। कितना होती है इसको आप पढ़ लेंगे, इसको अपसौर कहते हैं। तीन जनवरी को पृथ्वी जो है सूर्य के सबसे निकट होती है, उसको उपसौर यानी पेरिहेलियन कहा जाता है। एनसीईआरटी की ही किताब का मैं स्क्रीनशॉट लगाया हूँ, सब जगह आप देखेंगे।
इसे थोड़ा सा यहाँ से आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए, इससे कई बार प्रश्न आता है और कुछ न कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, तो उसी चीज़ को मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे बना दिया है, आप इसको तैयार कर लीजिएगा। आगे है, क्षोभ मंडल में तापमान का सामान्य ह्रास दर निम्नलिखित में से कौन सी है? यहाँ ऑप्शन आप पढ़ लीजिए, मैं समय कुछ देता हूँ आपको, सारा ऑप्शन पढ़ना ठीक भी नहीं है, आप अपना दिमाग लगाइए और सॉल्व कीजिए, फिर मैं उत्तर आपको बताऊंगा आयोग ने क्या माना है या इसका सही उत्तर क्या है। इसका ऑप्शन तीन सही है, छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर। अगला प्रश्न है, दस किलोमीटर की ऊंचाई पर निम्नलिखित में से कौन सा औसत वायु दाब प्रदर्शित करता है? ऑप्शन आप पढ़ लीजिए। इसका उत्तर तीन सही है, तीन सौ पैंसठ मिली बार। इन दोनों के प्रूफ देख लीजिए, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। सामान्य ह्रास दर एक हज़ार मीटर की ऊंचाई बढ़ने पर छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस है। सामान्य ह्रास दर आप जानते हैं प्रति एक सौ पैंसठ मीटर ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस होता है। चौदहवें का देख लीजिए, ये टेबल बना करके दिया हुआ था, उसी टेबल से ये नीचे वाला यहाँ पे पूछ लिया है। दस किलोमीटर ऊंचाई पर वायुदाब दो सौ पैंसठ मिलीबार होता है, वही उसमें पूछा हुआ था। अगला है, अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र का जून जुलाई में उत्तर की ओर अधिकतम विचलन निम्नलिखित में कहाँ पर होता है? एशिया में होगा, अफ्रीका में होगा, दक्षिण अमेरिका में होगा या दक्षिण पूर्व एशिया में? तो इसका ऑप्शन वन सही है, एशिया। इसका सीधे सीधे प्रमाण एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन इसका जिक्र आया हुआ है एनसीईआरटी में। अगला है, निम्नलिखित ऊंचाई मंडलों में से किसमें पच्छाद मेघ बनते हैं? चार से छः किलोमीटर ऊंचाई पर, पाँच से सात किलोमीटर ऊंचाई पर, आठ से बारह किलोमीटर ऊंचाई पर, दस से चौदह किलोमीटर ऊंचाई पर। ये ऑप्शन दिया हुआ है। इसका उत्तर तीन सही है, आठ से बारह किलोमीटर ऊंचाई पर। देखिए यहाँ पे ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है। सत्रहवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस कालखंड में वर्तमान अंतर हिमयुग प्रारंभ हुआ? इसका ऑप्शन आप देख लीजिए। इसका उत्तर दो सही है, दस हजार वर्ष पूर्व। अठारहवां है, निम्नलिखित में से गंभीर सागरी मैदान की औसत गहराई कौन सी है? एक हज़ार से चार हज़ार कह रहा है, दो हज़ार से पाँच हज़ार, तीसरा ऑप्शन दे रहा है तीन हज़ार से छः हज़ार मीटर, चौथा है चार हज़ार से सात हज़ार मीटर। तो इसका ऑप्शन तीन सही है, तीन हज़ार से छः हज़ार मीटर। इन दोनों के एनसीईआरटी में प्रमाण देखिए, यहाँ पे सत्रहवें का दे रहा है, वर्तमान अंतर्हिमयुग दस हजार वर्ष पूर्व प्रारंभ हुआ। सीधे सीधे सेंटेंस उठा के क्वेश्चन पूछा हुआ है। अठारहवां प्रश्न देखिए, गंभीर सागरी मैदान जो है उसका इसकी गहराई औसत कितनी है? तो तीन हज़ार से छः हज़ार मीटर।
जो आंसर है उसको मैंने ग्रीन से यहाँ हाईलाइट किया हुआ, आप देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूँ, यदि आपको समझना हो, इसको डिटेल पढ़ना हो इसी पर, तो आप पाज करके पढ़ लीजिए। दो लगातार शिखर या गर्त के बीच की दूरी को निम्नलिखित में से किसके द्वारा जाना जाता है? ऑप्शन आप पढ़ते रहिए, तरंग की लंबाई, तरंग गति, तरंग आवृत्ति, तरंग आयाम। इसका ऑप्शन वन सही है, तरंग की लंबाई। बीसवां है, निम्नलिखित स्थितियों में से किसमें पारिस्थितिक संतुलन में व्यवधान नहीं होता है? प्राकृतिक पारितंत्र में, नई प्रजातियों का आगमन से, प्राकृतिक विपदाओं से या मानवीय हस्तक्षेप से। तो इसका ऑप्शन वन सही है, प्राकृतिक पारितंत्र। प्रमाण देख लीजिए, तरंग दैर्ध्य क्या होता है, टेबल साइड में नहीं दे देता है, जैसे आप ओझा जी की किताब पढ़ते हैं तो परीक्षा दृष्टि टाइप का, उसी तरह से इसमें टेबल बना करके दिया हुआ है, उसी टेबल से इसको काटा हूँ। देखिए, यह दो लगातार शिखरों या गर्तों के बीच का क्षैतिज दूरी है। बीसवें का देखिए यहाँ पे, पारिस्थितिक असंतुलन के कारण नई प्रजातियों का आगमन, प्राकृतिक विपदाएं, मानवजनित कारक, तो ये तीनों का अतिरिक्त वो था जो ऑप्शन उसमें दिया गया है। इक्कीसवां है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में निम्नलिखित में से कितने देश हैं जहां पर महाविविधता केंद्र अवस्थित हैं? देखिए, इससे संबंधित प्रश्न नवोदय के टीजीटी में भी प्रश्न पूछा गया इससे संबंधित, ये इसी से थोड़ा सा घुमा के पूछ दिया गया इसी क्वेश्चन से बना करके, इसलिए इसको आप लोग देख लीजिएगा। छः देश कह रहा है, आठ देश, दस देश, बारह देश, इसका ऑप्शन चार सही है, बारह देश। बाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का क्षेत्रफल दर्शाता है? तो ये तो सब लोग जानते होंगे, तीन दशमलव दो आठ मिलियन वर्ग किलोमीटर। इसके प्रमाण देख लीजिए कहाँ एनसीईआरटी में है। इक्कीसवां का ये देखिए, महाविविधता केंद्र, देशों की संख्या क्या है, बारह है। वो बारह देशों को मैंने यहाँ पे पिंक कलर से दर्शा दिया है। आप चाहें तो इसको पढ़ लेंगे एनसीईआरटी में जाके, या यहाँ पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ लीजिए। हो सकता है ये पूछ दे कि इनमें से कौन सा देश महाविविधता केंद्र के अंतर्गत नहीं आते हैं। बाईसवें का देखिए, भारत का क्षेत्रफल बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर दिया है, तो लाख वर्ग किलोमीटर में दिया है। यदि इसी को मिलियन में बदलेंगे तो एक डेसिमल और बाएं कर लीजिए, तीन दशमलव दो आठ मिलियन वर्ग किलोमीटर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का भू आकृतिक विभाग नहीं है? भारतीय नदी तंत्र यही नहीं है, बाकी तो उत्तरी मैदान, भारतीय मरुस्थल, समुद्र तटीय मैदान, ये सब तो हैं। तो इसका ऑप्शन वन सही हो गया। चौबीसवां देखिए, निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी का विस्तार पूर्व पश्चिम दिशा में है?
आप एक चीज़ देखेंगे, यूपी पीजीटी में भी पूछा था, इसमें भी पूछ दिया। अब कौन सा पर्वत किस दिशा में है, कौन सा उद्योग किस दिशा में है, कौन सबसे पूरब में है, कौन की पश्चिम में है, कौन उत्तर में है, कौन दक्षिण में है, सबसे इस तरह का प्रश्न पूछने लगा है। इसलिए मानचित्र को आप लोग अब ध्यान से देखा कीजिए। तो इसका ऑप्शन तीन सही है, सतपुड़ा श्रेणी। आइए इसको प्रमाण देखते हैं। यहाँ देखिए, मोटे तौर पर भारत को छह भू आकृतिक खंडों में बांटा गया है। पीजीटी 2013 में मैं एग्जाम दिया था, उसमें पूछा था कि भारत को सामान्यतः कितने वर्गों में बांटा जाता है, भौतिक भागों में विभाजित किया जाता है। तो उसमें मैं किताब में यहाँ छः पढ़ रहा था, कहीं पाँच पढ़ रहे थे, और उसमें ऑप्शन था चार, वो मेरा गलत हो गया, एक क्वेश्चन से मेरा उसमें सिलेक्शन नहीं हो पाया था। तो आप देख रहे हैं इसमें नदी तंत्र नहीं है। चौबीसवां का देखिए, इसमें पूछा था किस पर्वत श्रेणी का विस्तार पूर्व से पश्चिम दिशा में है। तो आप देख रहे हैं ये अरावली पर्वत का दिशा देख लीजिए, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, ये सतपुड़ा देखिए पूर्व पश्चिम दिशा में इसका विस्तार है। अगला है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किस जलखंड द्वारा एक दूसरे से अलग किए जाते हैं? ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहा है इसमें, इसलिए आप लोग थोड़ा सा एनसीईआरटी को ध्यान से देखिए। इसका ऑप्शन दो सही है, दस डिग्री जलमार्ग। छब्बीसवां प्रश्न है, प्रायद्वीपीय भारत के पूर्व की ओर बहने वाली निम्नलिखित नदियों में से कौन सबसे बड़ी है? ये तो जीके का प्रश्न हो गया, इसका ऑप्शन दो सही है, गोदावरी। देखिए अंडमान निकोबार, ये उसका जो देता है ना अभ्यास प्रश्न, उसी में ये पूछा हुआ है, दस डिग्री चैनल इसको अलग करता है। और छब्बीसवां जो है, गोदावरी सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय नदी तंत्र है। सामान्यतया पूरे भारत में मानसून का आगमन निम्नलिखित तिथियों में से कब होता है? तो इसमें इसका ऑप्शन चार माना हुआ है, पंद्रह जुलाई। अट्ठाईसवां प्रश्न है, मानसून पूर्व की वर्षा को निम्नलिखित राज्यों में से आम बौछारे, आम्र वर्षा जिसको कहते हैं, लेकिन प्रश्न में ऐसे ही आया था इसीलिए मैंने वैसे ही टाइप किया हुआ है, के रूप में किसमें जाना जाता है? इसमें ऑप्शन देख लीजिए, आंध्र प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र और बिहार, ये ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसका उत्तर दो सही है, केरल। इसका प्रूफ देखिए एनसीईआरटी में, देखिए यहाँ पर आपको मध्य जुलाई तक कह रहा है, संपूर्ण महाद्वीप में ये फैल जाता है। लेकिन जब इसको मानचित्र पर देखेंगे तो जो भारत का पश्चिमी भाग है राजस्थान वाला, वहाँ पंद्रह जुलाई अंतिम में इसे दिखा रहा है। तो इस तरह से इससे स्पष्ट हो जा रहा है कि पंद्रह जुलाई सही होगा। अट्ठाईसवां प्रश्न का देखिए, आम्र वर्षा, इसको भी टेबल बना के दिया गया है, किस वर्षा को किस नाम से कब जाना जाता है। तो दे, देखिए यहाँ दिया है केरल व तटीय कर्नाटक में, तो केरल ऑप्शन में था, ये सही हो गया।
अगला है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित मृदाओं में से कौन सबसे बड़े भूभाग पर पाई जाती है? इसका ऑप्शन है वर्टी मृदाएं, एंटी मृदाएं, इंसेप्टी मृदाएं, एल्फी मृदाएं। इसी तरह से लिखा था, मैंने उसको टाइप किया है। इसका ऑप्शन तीन सही है, इंसेप्टी मृदाएं। तीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा भौमिक आपदा है? तो सूखा, भूस्खलन और चक्रवात, ये वायु से संबंधित है। तड़ित जो है ये भी चक्र वायु से संबंधित है, यानी भूस्खलन। इसका ऑप्शन दो सही है। उनतीसवां का सॉल्यूशन देख लीजिए, ये सॉइल्स दिया हुआ है, उनका यहाँ पे क्षेत्रफल प्रतिशत में दिया है, तो इंसेप्टी सॉइल्स जो है सर्वाधिक प्रतिशत यहाँ पे दिखाया गया है। तीसवां प्रश्न का देख लीजिए, प्राकृतिक आपदाओं का वर्गीकरण ऐसे ही दिया हुआ है एनसीईआरटी में कक्षा ग्यारह में। अब इसमें देख लीजिए भौमिक में क्या है, भूस्खलन यहाँ पे दिया हुआ है। तो देख लीजिए कहाँ कहाँ से ये प्रश्न उठाए हुए हैं। इस तरह से आप कुछ भी छोड़ नहीं सकते। एनसीईआरटी देखने में पतली जरूर है, लेकिन उसको पढ़ेंगे जितनी बार उतना ही लगेगा कि कुछ छूटा हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से बाढ़ द्वारा सबसे कुप्रभावित कौन सा है? इसका उत्तर चार सही है, बिहार। बत्तीसवां प्रश्न है, भूगोल के निम्नलिखित उपागमों में से सबसे नूतन कौन सा है? क्षेत्रीय विभेद, प्रादेशिक विश्लेषण, स्थानिक संगठन, अन्वेषण तथा विवरण। ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसका ऑप्शन तीन सही है, स्थानिक संगठन, स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन। देखिए इन दोनों प्रश्नों को ध्यान से देख लीजिए, इसका हम प्रमाण एनसीईआरटी में दे रहे हैं आगे। देखिए यहाँ पे इकतीसवां का देख लीजिए, असम, पश्चिम बंगाल और बिहार। तो असम, पश्चिम बंगाल ऑप्शन में ही नहीं था, यहाँ बिहार दिया हुआ है, तो सबसे अधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में से है, ये दे दिया। बत्तीसवां का सॉल्यूशन देख लीजिए, समय अवधि दिया हुआ है और उपागम ऐसे टेबल बना के दिया हुआ है। मैं थोड़ा सा काट के लगाया हूँ, इसके आगे भी डिटेल इसमें टेबल में रहा है। तो आप देख रहे हैं कि सबसे बाद में जो ऑप्शन दिया गया था उसमें स्थानिक संगठन था। ठीक है, अगला देखिए, प्रवास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिकर्ष कारक है? सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन कारक है, रोजगार के बेहतर अवसर क्यों कोई जाएगा भाई, शांति और स्थायित्व क्यों जाएगा, बेहतर शिक्षा की सुविधा क्यों कहीं जाएगा। तो इसका ऑप्शन वन सही है, सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन। चौंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से किसका आयु लिंग पिरामिड घंटी के आकार का है? देखिए ये भी एनसीईआरटी में, सब एनसीईआरटी में सीधे सीधे दिए हुए हैं, तो इसका ऑप्शन चार सही है, ऑस्ट्रेलिया। देख लीजिए इन दोनों प्रश्नों का यहाँ पे एनसीईआरटी में कैसे दिया है। प्रतिकर्ष कारक निवास स्थान अथवा उद्गम को छुड़ाने वाले कारण बनते हैं, ठीक है, ये प्रतिकर्ष थे तो उसमें वही था। और देखिए स्थिर जनसंख्या, ऑस्ट्रेलिया का आयु लिंग पिरामिड घंटी के आकार का है, यही क्वेश्चन उठा के दे दिया है।
आगे देखिए, निम्नलिखित वर्षों में से कब से संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता आ रहा है? सामान्यतः आप लोग किसी भी किताब से इसको याद कर लिए होंगे, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। इसका ऑप्शन फोर सही है, 1990। कोलखोज कृषि निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? इसको भी आप लोग जानते होंगे, ये भी एनसीईआरटी में दिया है। इसका ऑप्शन तीन सही है, सामूहिक कृषि। इसका देखिए प्रमाण एनसीईआरटी में देखिए यहाँ दिया 1990 से संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रथम मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन है। ठीक है, ये दे दिया। छत्तीसवां देखिए, सामूहिक कृषि क्या है? कोल खोज कहा जाता है। यहाँ पे येलो से यहाँ दिखाया गया है। ठीक है, कोल खोज सामूहिक कृषि है। ये पूर्व सोवियत संघ में ये प्रारंभ हुआ था। अगला है, रोजगार के दृष्टिकोण से विश्व की सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका ऑप्शन वन सही है, पर्यटन। अड़तीसवां प्रश्न है, सीमावर्ती क्षेत्रों में निम्नलिखित में से किसके द्वारा सड़कों का निर्माण किया जाता है? इसको सब लोग जानते होंगे, बीआरओ कहा जाता है, सीमावर्ती सड़क संगठन। ऑप्शन फोर सही है। इन दोनों का प्रमाण एनसीईआरटी में देखिए, यहाँ देखिए, पर्यटन एक यात्रा है जो व्यापार की बजाय प्रमोद के उद्देश्यों के लिए की जाती है। कुल पंजीकृत रोजगारों तथा कुल राजस्व सकल घरेलू उत्पाद का 40% की दृष्टि से यह विश्व का अकेला सबसे बड़ा तृतीयक क्रियाकलाप बन गया है। यही प्रश्न पूछा था। अड़तीसवां का देख लीजिए, सीमांत सड़कें कौन बनाता है? तो सीमा सड़क संगठन बीआरओ बनाता है। पार कैनेडियन रेल मार्ग पर निम्नलिखित में से कौन सा रेलवे स्टेशन सबसे पूर्व अवस्थित है? तो इसका ऑप्शन दो सही है, ओटावा। चालीसवां प्रश्न है, मिसिसिपी जलमार्ग द्वारा बड़े स्टीमर निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ तक जा सकते हैं? ये भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है। इसका ऑप्शन तीन सही है, मिनियापोलिस। देखिए उनतालीसवें प्रश्न का सॉल्यूशन, पार कैनेडियन रेल मार्ग, इसमें पूर्व में हैलीफैक्स से प्रारंभ होकर के मॉन्ट्रियल, ओटावा, तो ओटावा सबसे पहले पड़ रहा है पूरब में, तो इस तरह से ये उत्तर हो गया। और चालीसवां के देखिए, मिसिसिपी जलमार्ग से लंबे स्टीमर इस मार्ग के द्वारा मिनियापोलिस तक जा सकते हैं, स्पष्ट लिखा हुआ है, यहीं से प्रश्न उठाया है। इकतालीसवां है, organisation of petroleum exporting countries का मुख्यालय निम्नलिखित नगरों में से कहाँ पर अवस्थित है? वियना, ब्रुसेल्स, जकार्ता, मॉन्टेवीडियो। तो इसका ऑप्शन वन सही है, वियना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण बस्तियों का प्रतिरूप नहीं है?
आयताकार प्रतिरूप, रैखिक प्रतिरूप, टी आकार का प्रतिरूप, एस आकार का प्रतिरूप। तो देखिए आपको जो एनसीईआरटी किताब है वो तीनों ऊपर का प्रतिरूप मिल जाएगा, ये एस आकार का नहीं मिलेगा। तो ऑप्शन फोर सही है। देखिए एनसीईआरटी किताब में इकतालीसवां का देखिए, ओपेक का वियना, इसका पूरा टेबल बनाया हुआ था, उसमें से काट करके मैं छोटा सा लगाया हूँ ताकि आपको दिख सके। अगले बयालीसवें प्रश्न का देखिए, ज्यामितीय आकृतियाँ क्या हो सकती हैं? रेखीय, आयताकार, वृत्ताकार, तारे के आकार का, टी आकार का, चौकपट्टी। इसमें आपको एस आकार नहीं दिख रहा, इसलिए वो सही था। अगला है, निम्नलिखित नगरों में से किसका अर्थ नवीन पुष्प होता है? ये तो किसी को नहीं आया होगा, एनसीईआरटी जो पढ़ा होगा वो भी इसको क्यों याद करने जाएगा, इसको बड़ा अजीब जगह से प्रश्न पूछा है। अभी आपको मैं दिखाता हूँ प्रूफ में। तो इसका ऑप्शन तीन सही है, अदिस अबाबा। चौवालीसवां प्रश्न है, सन 2016 के संयुक्त राष्ट्र रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित महानगरों में से सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसका है? दिल्ली, शंघाई, टोक्यो, मुंबई, ये दिया हुआ है। तो इसका ऑप्शन तीन सही है, टोक्यो। 2016 दे रहा है सन, इसमें देख रहे हैं आप। तो देखिए एनसीईआरटी में क्या दिया है, अदिस अबाबा नवीन पुष्प, इसको ब्रैकेट में लिखा है। तो नवीन पुष्प किसको? अदिस अबाबा को कहा जाता है। यही मिल गया आपको हेडिंग में ही। और चौवालीसवां क्या था, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है मेगा सिटी, तो सबसे पहले नंबर पे है टोक्यो। इस तरह से आपको टेबल भी तैयार करना पड़ेगा, एक नज़र रखना पड़ेगा। अगला है, निम्नलिखित में से कृषि घनत्व को कौन अभिव्यक्त करता है? इसको ध्यान से आप लोग एक बार पढ़िए, तब मैं इसका उत्तर बताता हूँ। इसका उत्तर दो सही है, कुल कृषि जनसंख्या भागा निवल कृषि क्षेत्र। देखिए इसको यहाँ पे दिया हुआ है एनसीईआरटी में, कायिक घनत्व दिया हुआ है, इसी में कृषि घनत्व को देख लीजिए, कुल कृषि जनसंख्या बटे निवल कृषि क्षेत्र। अगला है, भारत के संदर्भ में फोर्थ अवस्था जिसमें जनसंख्या घटने लगती है निम्नलिखित में से किस जनगणना वर्ष से शुरू होती है? इससे संबंधित बहुत प्रश्न आ चुके हैं कई बार परीक्षाओं में। इसका ऑप्शन दो सही है, उन्नीस सौ इक्यासी। सैंतालीसवां प्रश्न देखिए, एक व्यक्ति जो एक वर्ष में छः महीने से ज़्यादा काम करता है उसे निम्नलिखित में से किसके द्वारा जाना जाता है? तो छः महीने से ज़्यादा काम करने वाले को मुख्य श्रमिक कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन एक सही है। और छः महीने से जो कम काम करता है उसे सीमांत श्रमिक कहा जाता है। यहाँ दिया हुआ है भारत में दशकीय वृद्धि दर। इस टेबल को आप लोग ध्यान से एनालिसिस कर लीजिए, इसमें तीन जगहों से प्रश्न बनते हैं कि ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि दर कब रही भारत की, तो 1921 में। 1971 में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि 24.8% रही और कब से लगातार गिरावट है तो 1981 से, ये आपका। उसके बाद से आप देखेंगे निरंतर वृद्धि दर कम हुई है। मानक जनगणना की परिभाषा देखिए यहाँ पे दिया हुआ है एनसीईआरटी में। मुख्य श्रमिक वह व्यक्ति है जो एक वर्ष में कम से कम एक सौ तिरासी दिन या छः महीने काम करता है। सीमांत श्रमिक क्या है उसको भी जान लीजिए। वह व्यक्ति है जो एक वर्ष में एक सौ तिरासी दिनों या छः महीने से कम दिन काम करता है। अड़तालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रवास का परिणाम नहीं है? आर्थिक दिया है, पर्यावरणीय दिया है, सामाजिक दिया है और भौतिक दिया है। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा, भौतिक। उनचासवां प्रश्न है, सन 2011 की जनगणना के अनुसार क्लास सेकेंड श्रेणी में निम्नलिखित में से कितने नगर हैं? 2011 की जनगणना से पूछ रहा है। इसका उत्तर तीन सही है, चार सौ चौहत्तर नगर हैं। देखिए एनसीईआरटी में प्रवास के परिणाम में आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और जनांकिकी जो है इसके परिणाम देखने को मिलते हैं, यहाँ दिया हुआ है। और उनचासवां जो प्रश्न था उसमें देखिए सेकेंड कैटेगरी में मैंने काट के लगाया है ताकि आप लोगों को दिखे। मुझे उम्मीद है कि दिख रहा होगा स्क्रीन पे। फिर भी देखिए पचास हज़ार से निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे सेकेंड कैटेगरी में, इसमें संख्या कितनी दिया है चार सौ अंठानवे, जबकि उसमें कितना था चार सौ चौहत्तर। तो ये जनगणना कब का दिया हुआ है 2001 का, ध्यान दीजिए, और पूछा कब का है 2011 का, इसलिए डाटा को आप रिसेंट डाटा से भी जोड़ के देखेंगे। पचासवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी फसल सूखा प्रतिरोधी वर्ग के अंतर्गत आती है? तो इसका ऑप्शन तीन सही है, चना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल पश्चिम बंगाल में बहुतायत में उगाई जाती है? गेहूं, बाजरा, सरसों, जूट। तो सब लोग जानते होंगे इसका ऑप्शन फोर सही है, जूट। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में इसकी पैदावार सबसे ज़्यादा होती है, आप जानते होंगे विश्व में। इसका देखिए कहाँ प्रमाण मिल रहा है, चना को देखिए, इस फसल को सफलतापूर्वक उगाने के लिए वर्षा की केवल एक या दो हल्की बौछारों या एक या दो बार सिंचाई की आवश्यकता होती है, यानी कि ज़्यादा सूखा सहन कर सकती है। और इसमें जो पूछा था तो दे रहा है, आज भारत विश्व का लगभग साठ प्रतिशत जूट उत्पादन करता है। पश्चिम बंगाल देश के इस उत्पादन का तीन चौथाई भाग पैदा करता है। यह सब मैं एनसीईआरटी की किताब का फोटो खींच करके या स्क्रीनशॉट लेकर के यहाँ पे लगाया हूँ। अगला है, निम्नलिखित में से केंद्रीय सरकार द्वारा प्रायोजित कौन से जल संभर प्रबंधन परियोजना है? नीरू मीरू, अरवारी पानी संसद, हरियाली, धीरू वीरू। तो इसका ऑप्शन तीन सही है, हरियाली। इसका भी अभी प्रमाण मैं दे रहा हूँ आगे। सामाजिक कुरीतियों को खत्म करने के लिए रालेगान सिद्धि में निम्नलिखित में से किस युवा वर्ग का गठन हुआ था?
तो इसका ऑप्शन वन सही है, तरुण मंडल। इसका देखिए एनसीईआरटी में कहाँ दिया था, देखिए बावनवा जो प्रश्न था, हरियाली केंद्र सरकार द्वारा प्रवर्तित जल संभर विकास परियोजना है। इसके साथ आप ये भी देख लीजिएगा कि नीरू मीरू क्या है, अरवारी पानी संसद क्या है, इससे भी हो सकता है भविष्य में पूछ दे, इसलिए इसको पिंक से मैंने यहाँ दिखा दिया है। अब देखिए तिरपनवा प्रश्न का एनसीईआरटी बारह से ये भी पूछा गया है, नौजवानों का एक समूह बनाया गया जिसे तरुण मंडल कहा गया, ये भी एनसीईआरटी से ही आपको मिल जाएगा। अब तक देखिए तिरपन प्रश्न आप देख चुके हैं और तिरपन के तिरपन एनसीईआरटी ग्यारह और बारह से अभी तक पूछे गए हैं। सोचिए अन्य किसी किताब की ज़रूरत नहीं है और होना भी यही चाहिए। आपको पढ़ाना है जब ग्यारह और बारह में या नौ और दस में, तो इस इन किताबों से ही संबंधित प्रश्न बनने चाहिए, ये ज़्यादा अच्छा है। लेकिन इसमें फैक्ट्स बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं नवोदय विद्यालय में, केंद्रीय विद्यालय में फैक्ट्स बहुत ज़्यादा नहीं पूछे जाएंगे, घुमा फिरा करके मल्टी ऑप्शनल जो होते हैं आंसर होते हैं उसमें, तो इसका ध्यान रखेंगे। अगला है, निम्नलिखित लौह अयस्क खदानों में से सबसे उत्तर में कौन सा अवस्थित है? रत्नागिरी, दुर्ग, बल्लारी, बैलाडीला। अब देखिए ये दे दिया खान को, कह रहा है यानी कि इनमें से कौन सा स्थान सबसे उत्तर में है। मैप पर आपको ये सब अब ध्यान देना पड़ेगा। तो इसका ऑप्शन दो सही है, दुर्ग। अभी मानचित्र में दिखाऊंगा एनसीईआरटी में कहाँ दिया है। पचपनवा देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान Hazira Vijaypur Jagdishpur H V J gas pipeline पर अवस्थित नहीं है? तो अंकलेश्वर दे रहा है, झाबुआ दिया है, सिंगरौली दिया, औरैया दिया। तो इसमें ऑप्शन तीन नहीं स्थित है, यानी कि तीन सही है, सिंगरौली। देखिए इनका एनसीईआरटी में क्लास ट्वेल्थ में ये दोनों प्रश्न पूछे गए थे। देखिए यहाँ पे रत्नागिरी, बल्लारी, बेलाडीला और दुर्ग, तो इसमें दुर्ग सबसे उत्तर में है। इस तरह से ये सही हो गया। अब यहाँ दे रहा है, देखिए ये हजीरा पाइपलाइन दिखाया गया है, इसमें हजीरा, झाबुआ और औरैया ये स्थित है पाइपलाइन पे। सिंगरौली देखिए अलग दिख रहा है, इस तरह से इस पे नहीं है। तो इस तरह से मैप को आपको अध्ययन करना पड़ेगा। अगला है, सभी की सुरक्षा के दृष्टिकोण से निम्नलिखित में से सबसे बेहतर कौन सा ऊर्जा है? कोयला, पेट्रोलियम, सौर, परमाणु। सब लोग जानते हैं इसको। इसका ऑप्शन तीन सही है, सौर, सोलर एनर्जी। अगला है, भारत के निम्नलिखित किस प्रदेश में लोहा एवं इस्पात उद्योगों का सबसे ज़्यादा केंद्रीकरण हुआ है? अब इसमें एरिया दे रहा है, उत्तर पश्चिमी पठार, उत्तर पूर्वी पठार, दक्षिण पश्चिमी पठार, दक्षिणी पूर्वी पठार।
तो आप जानते हैं कि इसका ऑप्शन दो सही होगा, उत्तर पूर्वी पठार, यानी छोटा नागपुर प्लेटू वाला जो रीजन है उसकी बात कर रहा है, उधर सबसे ज़्यादा। देखिए यहाँ पर दिया सौर ऊर्जा, अन्य सभी अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की अपेक्षा सौर तापीय प्रौद्योगिकी अधिक लाभप्रद है। इससे इसका आंसर निकल गया एनसीईआरटी के कक्षा बारह से, कक्षा बारह में ही पूछा गया था। देखिए दिखाई दे रहा है बोकारो, आसनसोल, दुर्गापुर, जमशेदपुर, राउरकेला, भिलाई, ये सभी आपको उत्तरी पूर्वी पठारी क्षेत्र में स्थित है, ये सबसे समृद्ध है। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क में से कौन सबसे दक्षिणतम स्थान पर अवस्थित है? इसमें देखिए स्थान दे दिया, इसमें दक्षिणतम पूछ दिया, हैदराबाद, इंदौर, बेंगलुरु, मैसूरू लिखा था, मैं भी वैसे ही लिख दिया हूँ। तो इसका ऑप्शन फोर सही है, मैसूरू। अगला है, निम्नलिखित प्रमुख औद्योगिक प्रदेशों में से कौन खनिज संसाधन में बहुत ही संपन्न है? खनिज संसाधन के दृष्टिकोण से पूछ रहा है। तो इसमें आपको छोटा नागपुर प्रदेश दिख ही गया, चौथा, इसका ऑप्शन फोर सही होगा। इनका देखिए कक्षा बारह से ये भी प्रश्न पूछे गए थे। देखिए इसमें सबसे दक्षिण में मैसूरू है, मैं पर मैसूरू लिखा इसीलिए मैसूरू उधर पूछ भी दिया है। इंदौर, हैदराबाद, बेंगलुरु क्रम से ऐसे हाईलाइट किया हूँ येलो से। अगला प्रश्न का देखिए, छोटा नागपुर प्रदेश, इसमें कौन कौन सा रीजन आता है यहाँ दिखाया गया है, इसको देख लीजिएगा। मैं आगे चलता हूँ। निम्नलिखित में से कौन द पॉपुलेशन बम्ब नामक किताब लिखा है? पॉपुलेशन बम्ब पढ़ते हैं, इसमें बम्ब लिखा था, मैं भी बम्ब लिख दिया। इसमें मिडोज, हैगेट, एहरलिच और रेटजेल ऑप्शन में है, इसका ऑप्शन तीन सही है, एहरलिच। इकसठवां है, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र को निम्नलिखित में से कितने चरणों में विकसित किया गया है? इसका ऑप्शन दो सही है, दो चरणों में विकसित किया गया है। देखिए एनसीईआरटी ये बारह में ये दोनों प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए उन्नीस सौ अड़सठ में प्रकाशित एहरलिच की पुस्तक द पॉपुलेशन बम, यहाँ पे बम लिख दिया है। और मिडोज कौन किताब लिखे थे? द लिमिट टू ग्रोथ, तो इसको मैं पिंक से दिखा दिया हूँ, ये भी इम्पोर्टेंट है। अगले प्रश्न का सॉल्यूशन देखिए, नहर का निर्माण कार्य दो चरणों में पूरा किया गया। कितने चरणों में पूछा था ये? तो यहाँ पे हो गया दो चरणों में। आगे देखिए, अमृतसर से कोलकाता के बीच ग्रांड ट्रंक रोड को निम्नलिखित में से कितने भागों में विभाजित किया जाता है? तो इसका ऑप्शन वन सही है, दो भागों में विभाजित किया जाता है। इसको भी मैं अभी दिखाऊंगा, जो स्क्रीनशॉट लिया हूँ एनसीईआरटी किताब का।
तिरसठवां प्रश्न है, उत्तर दक्षिण गलियारा निम्नलिखित किन दो छोरों के बीच फैला हुआ है? इसका भी मैं प्रमाण आगे दूंगा। तो इसका ऑप्शन तीन सही है, श्रीनगर से कन्याकुमारी। देखिए प्रमाण देख लीजिए, यहाँ देखिए अमृतसर से कोलकाता के बीच विस्तृत है। कौन सा? जीटी रोड। ये इसे दो खंडों में विभाजित किया जाता है। पहला क राष्ट्रीय महामार्ग एन एच वन दिल्ली से अमृतसर तक ये जाता है, और राष्ट्रीय महामार्ग एन एच टू दिल्ली से कोलकाता जाता है। और अगला जो प्रश्न था तो देखिए उत्तर दक्षिण गलियारा पीले से मैं यहाँ दिखाता हूँ, श्रीनगर से तमिलनाडु के कन्याकुमारी यहाँ तक। तो ये ऑप्शन उसमें सही था। एनसीईआरटी बारह से ये प्रश्न पूछे गए थे। अगला है, वेस्ट सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहाँ अवस्थित है? ये भी एनसीईआरटी बारह में है, पूरा टेबल दिया हुआ है इसका मुख्यालयों का। इसका ऑप्शन दो सही है, जबलपुर। अगला देखिए, रोहा से मंगलोर के बीच कोंकण रेलवे पर निम्नलिखित में से कितनी सुरंगें हैं? तो इसका ऑप्शन तीन सही है, नाइन्टी वन। इसका देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ पे मुख्यालय रेल मंडल सब दिया हुआ है। लास्ट वाला पूछा था वेस्ट सेंट्रल का जबलपुर, ये ग्रीन से मैं दिखाया हूँ। और इसमें जो पूछा था रोहा को कर्नाटक के मंगलोर से जोड़ता है, यह कितनी सुरंगें हैं? तो यहाँ ग्रीन से दिखाया हूँ इक्यानवे सुरंगों। एनसीईआरटी में स्पष्ट सब सारे के सारे प्रश्न एनसीईआरटी से उठाए गए हैं, इसलिए मैं बार बार फिर यहाँ आके रिपीट कर रहा हूँ कि एनसीईआरटी को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे प्रश्न उसमें केवीएस में भी एनसीईआरटी से सीधे पूछे जाएंगे, लेकिन अधिकांश प्रश्न आपको मिलेंगे, भाषा यही आपको मिलेगी। अन्य किताबें भी पढ़ते रहिए, पुराने प्रश्न पत्र आपके पास केवीएस के होंगे उसको भी देखिए, उससे भी पैटर्न पता लगेगा। अगला है, निम्नलिखित किस वर्ष में भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो इसका ऑप्शन तीन सही है, उन्नीस सौ तिरपन में। अगला है, निम्नलिखित पत्तनों में से कौन सा दक्षिणतम में स्थित है? देखिए फिर इसमें उत्तर दक्षिण सब पूछने लगा स्थानों को, तो इसका ऑप्शन फोर सही है, तुतीकोरिन। देखिए इसको देख लेते हैं मैप पर। तो सबसे पहले देखिए उन्नीस सौ तिरपन में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण हुआ, ठीक है, ये हो गया। इसमें देखिए मंगलुरु, चेन्नई, कोच्चि, इनको पिंक से दिखाया हूँ, और देखिए तुतीकोरिन सबसे दक्षिण में, तो यही ऑप्शन सही था। मैप को आपको देखना पड़ेगा आप इसके हिसाब से जो पैटर्न अभी चल रहा है। निम्नलिखित पत्तनों में से किसको अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है? तो इसका ऑप्शन वन सही है, कोच्चि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भूमि प्रदूषण का प्रमुख स्रोत है? पढ़िए ऑप्शन इसका।
इसका ऑप्शन एक सही है, पीड़कनाशी का प्रयोग, यूज ऑफ पेस्टिसाइड्स। देख लीजिए एनसीईआरटी बारह में है। वेम्बनाड कयाल जिसे अरब सागर की रानी कहा जाता है, के मुहाने पर क्या स्थित है? कोच्चि पतन भी एक प्राकृतिक पत्तन है, इससे संबंधित है, इसको पढ़ लीजिए आप। और अगला जो था भू प्रदूषण, इसमें देखिए पीड़क नासी दिया हुआ है यहाँ ग्रीन से। अगला है सन 1960 के दशक की तुलना में समुद्र का शोर कितने गुणे बढ़ गया है? ये बड़ा कठिन, बिना एनसीईआरटी का कोई इसका उत्तर नहीं दे सकता। जो एनसीईआरटी पढ़ा होगा वो भी इसको ध्यान नहीं दिया होगा कि ऐसे जगह पे दिया है कि इसको भी पढ़ना है। तो मैं अभी आपको बताता हूँ कि प्रश्न कहाँ कहाँ से उठा सकता है। तो देखिए इसका ऑप्शन दो सही है, दस गुणे, टेन टाइम्स। इकहत्तरवां प्रश्न देखिए, मुंबई की धारावी गंदी बस्ती निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बहुत सारे काम वहाँ पे होते हैं, जो इसमें ऑप्शन दिया है उसके हिसाब से इसका उत्तर तीन सही है, कसीदाकारी एवं जरी के काम के लिए ये जानी जाती है। देखिए ये कक्षा बारह से ये दोनों प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए उसमें एक फोटो तो खींच के नहीं लगा देता है, एनसीईआरटी किताब में देखेंगे कहीं अखबार वगैरह का फोटो उसी में छाप दिया रहेगा, उसी फोटोइया से ये प्रश्न का उत्तर उठा लिया है। Oceans ten times noisier today than forty years ago, वाह क्या। तो अब इसमें देखिए यहाँ पे दिया हुआ इसी संबंधित प्रश्न था, तब फोटो भी जो दिया है उसको भी पढ़ना पड़ेगा। अगला धारावी से इसमें दिया है कसीदाकारी एवं जरी का काम होता है, और भी काम होते हैं लेकिन यही ऑप्शन में दिया था, ये सही हो गया। आगे चलते हैं, महाराष्ट्र में उगाई जाने वाली लंबे रेशे वाले कपास को निम्नलिखित में से किसके द्वारा जाना जाता है? कर्मा, नरमा, शर्मा, डरमा। तो इसका ऑप्शन दो सही है, नरमा। अगला है, दो स्थान जो 30 डिग्री पश्चिमी तथा 40 डिग्री पूर्वी देशांतर पर क्रमशः स्थित हैं, उनके स्थानीय समय में कितने का अंतर होगा? तो इसका ऑप्शन तीन सही है, चार घंटे चालीस मिनट। टाइम कैलकुलेट करने के लिए बताया जाता है प्रैक्टिकल ज्योग्राफी में, तो उससे संबंधित प्रश्न हो गया। तो देखिए पहले लंबे रेशे वाली अमेरिकन को क्या कहा जाता है? नरमा कहा जाता है। अभी नरमा उत्तर बताए थे ना लंबे रेशे वाले कपास को, तो वो यहाँ दिया हुआ है। चौहत्तरवां है, मानचित्र के निम्नलिखित मापनी में से किसमें बदलाव नहीं होता है जब मानचित्र को बड़ा या छोटा किया जाता है? तो इसका ऑप्शन तीन सही है, रेखिक मापनी, ग्राफिकल स्केल। अब ये क्या होता है अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ।
एनसीईआरटी में दिया हुआ है ये सीधे सीधे। पचहत्तरवां प्रश्न है, निम्नलिखित मानचित्रों में से किस पर सबसे ज़्यादा विस्तृत जानकारी होती है? तो इसका ऑप्शन वन सही है, भू संपत्ति मानचित्र। आइए इसको देखते हैं एनसीईआरटी किताब पर कहाँ है। देखिए ऐसे दिया हुआ है, उसी का मैं फोटो काट के लगाया हूँ। मानचित्र को बड़ा या छोटा करने पर भी आलेखी मापनी मान्य रहती है, यानी आलेखी मापनी आ गई। ऐसे ये लाइन खींचेंगे, इसको बड़ा कर देंगे तो इसी रेशियो में बढ़ेगा, इसी रेशियो छोटा करेंगे तो इसी रेशियो में कम भी हो जाएगा। ये एनसीईआरटी इलेवेंथ के प्रैक्टिकल से है। अगला जो पूछा गया था भू संपत्ति मानचित्र, ये भी एनसीईआरटी इलेवेंथ प्रैक्टिकल से पूछा गया था, तो उसके बारे में यहाँ पे दिया है। कृषित भूमि की सीमाओं का निर्धारण कर तथा नगरों में व्यक्तिगत निजी मकानों के प्लान को दर्शाकर उनके स्वामित्व को दर्शाने के लिए बनाया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांश बृहद वृत्त है? तो इसका ऑप्शन चार सही है, जीरो डिग्री अक्षांश बृहद वृत्त है। अगला है, कैमरा के स्थिति के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा वायव फोटो का प्रकार नहीं है? इसका ऑप्शन देख लीजिए, ऊर्ध्वाधर फोटोग्राफ, समानांतर फोटोग्राफ, अल्पतिर्यक फोटोग्राफ, अतितिर्यक फोटोग्राफ। तो इसका ऑप्शन दो सही है, समानांतर फोटोग्राफ। देखिए प्रैक्टिकल ज्योग्राफी में दिया है, विषुवत वृत्त कहा जाता है किसे? इसे बृहद वृत्त भी कहा जाता है। विषुवत वृत्त का मान क्या होता है? जीरो डिग्री अक्षांश होता है। अगले प्रश्न का सॉल्यूशन देख लीजिए, इसमें दिया है ऊर्ध्वाधर फोटोग्राफ, अल्पतिर्यक फोटोग्राफ, अतितिर्यक फोटोग्राफ। तो ये सब ऑप्शन में दिए थे, ये सही थे और पूछा गया था कि कौन इसमें नहीं है। इस तरह से जो लोग इसे याद किए होंगे उनका ये प्रश्न सही हो गया होगा। अठहत्तरवां है, अनेकों समय अवधि के आधार पर प्रवृत्ति के अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से किसके द्वारा सर्वोत्तम प्रदर्शित किया जाता है? अब इंग्लिश में आ जाते हैं। To study the trend over several times periods is best presented by which one of the following. तो इसका ऑप्शन है तीन, रेखा आरेख, लाइन ग्राफ के द्वारा इसे दिखा सकते हैं। यह प्रश्न कक्षा बारह के प्रैक्टिकल से पूछा गया है, किंतु यह प्रश्न सीधे सीधे उस प्रैक्टिकल की किताब से नहीं उठाया गया, लेकिन इस तरह की चीज़ें उसमें पढ़ाई जाती हैं, आप पढ़े होंगे तो जानते होंगे। अगला है, भौगोलिक सूचना तंत्र में स्थानिक आंकड़ों की विशेषता निम्नलिखित में से कौन सा रूप नहीं लागू होता है? बिंदु, रेखा, क्षेत्र, वर्ग। तो इसका ऑप्शन फोर सही है, वर्ग, स्क्वायर। देखिए इसका हम आपको दिखा देते हैं, ये दिया हुआ है एनसीईआरटी में लक्षण, यही पूछा था कौन नहीं लागू होता है। तो देखिए बिंदु दिया ही है, रेखा दिया ही है, क्षेत्र दिया है और प्रश्न में वर्ग भी दिया था, तो इसलिए वर्ग गलत हो गया। अंतिम प्रश्न है, समान ऊंचाई वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा को निम्नलिखित में से किसको प्रयोग में लाते हैं? ऐसे ही लिखा हुआ था, मैं भी लिख दिया।
तो इसका समोच्च रेखा दिया है, सममान रेखा, समदाब रेखा, समताप रेखा। तो इसका उत्तर बहुत आसान है, इसका उत्तर वन सही होगा, समोच्च रेखा, कंटूर लाइंस। देखिए ये प्रैक्टिकल में एनसीईआरटी इलेवेंथ के प्रैक्टिकल में दिया हुआ है। समोच्च रेखा क्या होती है? तो समुद्र तल से समान ऊंचाई पर स्थित बिंदुओं को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा होती है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इस प्रश्न पत्र के एनालिसिस के आधार पर आप लोग आगामी परीक्षाओं की तैयारी करेंगे और अपने तैयारी में एनसीईआरटी की किताब को महत्व देंगे। अभी मैं नवोदय विद्यालय के टीजीटी सोशल साइंस का भी जो भूगोल से संबंधित प्रश्न है उसे भी मैं दो तीन दिन के अंदर ही अपलोड कर दूंगा। उसे भी आप देखेंगे कि एनसीईआरटी से ही उसमें भी प्रश्न पूछे गए हैं। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।